Dear students and my dear friends, पिछले सेशन में मैंने जेलीफिश का स्ट्रक्चर डिस्कस किया था। आज मैं इसके रिप्रोडक्शन को डिस्कस करने जा रहा हूँ। जेलीफिश का रिप्रोडक्शन और लाइफ साइकिल यह एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो ऑनर्स के स्टूडेंट्स को और पास कोर्स या सब्सिडियरी के स्टूडेंट्स को अल्टरनेट ईयर्स पूछे जाते हैं। Aurelia aurita जो कॉमनली जेलीफिश या मून जेलीफिश कहलाता है, उसमें सेक्सुअल और एसेक्सुअल दोनों तरह का रिप्रोडक्शन होता है। One generation the medusa reproduces sexually and the next generation the polyp reproduces asexually. सामान्य रूप से जिसको हम जेलीफिश कहते हैं वह इसके लाइफ साइकिल का एक मेजर प्रोमिनेंट फॉर्म है, उसको मेड्यूसा कहा जाता है। इसमें गोनेड्स बनते हैं, इसलिए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। लेकिन इस जायगोट के एम्ब्रायनिक डेवलपमेंट से एक पॉलिप फॉर्म का निर्माण होता है जिसे हाइड्रा ट्यूबा कहा जाता है। यह हाइड्रा ट्यूबा मोटे तौर पर हाइड्रा से मिलता जुलता एक ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है। इसमें ट्रांसवर्स डिवीजन के द्वारा असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। कई सारे सेगमेंट्स बनते हैं और ये सेगमेंट्स ऊपर से कट कट कर रिलीज होते रहते हैं और एक नए free swimming form ephyra larva का निर्माण करते हैं। तो इफायरा लार्वा का निर्माण एक प्रकार से हाइड्रा ट्यूबा में असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के द्वारा हो रहा है। चूँकि एक जायगोट से 300 से 400 इफायरा लार्वा बनते हैं, इसलिए इस घटना को पॉलीएम्ब्रायोनी भी कहा जाता है। अब चूँकि एक जनरेशन यानी मेड्यूसा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर रहा है और दूसरा जनरेशन एक polyp hydra tuba asexual reproduction कर रहा है, तो दो तरह के फॉर्म का एक दूसरे से अल्टरनेट करना, मेड्यूसा का पॉलिप से, पॉलिप का मेड्यूसा से अल्टरनेट करना तथा एसेक्सुअल जनरेशन का सेक्सुअल जनरेशन से अल्टरनेट करना मेटाजेनेसिस कहा जाता है। एनिमल किंगडम में मैंने पहले भी चर्चा किया है कि अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन शब्द का इस्तेमाल नहीं होता है, क्योंकि इसमें दोनों ही रूप डायप्लॉइड होते हैं, जबकि अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन का मतलब होता है कि हैप्लॉइड और डायप्लॉइड जनरेशन एक दूसरे को अल्टरनेट करें।
यह डायग्राम आपको दिखलाया गया था प्रीवियस सेशन में। जेलीफिश का एक हिस्सा वन क्वार्टर काट दिया गया है, जिससे कि इसके अंदर पाए जाने वाले रेडियल कैनाल्स और गोनेड्स की स्थिति दिखलाई जा सके। यही चीज़ आप अगर सब अम्ब्रेला सरफेस से देखते हैं तो आपको इस तरह से दिख रहा है ये कि यहाँ गोनेड है। रेडियल कैनाल्स के कांटेक्ट में वेंट्रली ये बन रहे हैं गोनेड्स, चार गोनेड्स हैं और हर दो आर्म के बीच से ये वेंट्रल सरफेस से आपको दिखाई पड़ेंगे। अब जो जेलीफिश होते हैं वह यूनिसेक्सुअल होते हैं, मेल अलग और फीमेल अलग, लेकिन ऊपर से देखने पर यह गोनेड्स एक जैसे लगते हैं। There are four horseshoe shaped gonads situated between oral arms in the center of the subumbrellar surface. They later on become circular and pinkish in color. आपने देखा कि दो ओरल आर्म के बीच से गोनेड दिख रहा था, यह पिंक कलर का होता है, धीरे-धीरे बड़ा होने के बाद गोल हो जाता है। Gonads are internal, lying in the gastric pouches, but they are visible externally. यह अंदर की रचना है। सिलेंटेरॉन के कांटेक्ट में रेडियल कैनाल में जो एंटेरिक कैनाल है उसके एंडोडर्मल सेल से गोनेड का निर्माण हो रहा है, लेकिन बॉडी इतना ट्रांसपेरेंट है कि बाहर से ही यह दिखता है। अब रेडियल कैनाल के और स्टमक के बीच छोटे-छोटे गड्ढों में यह बसा हुआ है, इसलिए इसे गैस्ट्रिक पाउच कहते हैं। Just below each gonad is a circular aperture called subgenital pit, but gonads have no connection with them. आप जब सब अम्ब्रेलर सरफेस की ओर से केयरफुली इसको ऑब्जर्व करेंगे तो गोनेड के ठीक नीचे एक गड्ढा सा बना हुआ सब जेनाइटल पिट दिखाई पड़ता है, लेकिन इसका गोनेड से कोई संबंध नहीं है। गैमिट का निष्कासन इस रास्ते से नहीं होता है। तब कैसे होता है? तो जब मेल में टेस्टिस मैच्योर हो जाते हैं तो टेस्टिस का लाइनिंग, जो एंडोडर्मल लाइनिंग है, वह ब्रेक कर जाता है और लाखों की संख्या में स्पर्मेटोजोआ रेडियल कैनाल्स में डिस्चार्ज हो जाते हैं।
The male gametes और spermatozoa from a male medusa are discharged internally in radial canals and leave the body through mouth with outgoing water current. Animal अपने माउथ होकर पानी लेते रहता है और निकालते रहता है। इस पानी के साथ इसे ऑक्सीजन तो मिलता ही है, थोड़ा बहुत प्लैंकटन्स इत्यादि भी फूड के रूप में मिल जाते हैं। तो इसी आउटगोइंग वाटर के साथ हजारों लाखों की संख्या में स्पर्म्स रिलीज होते हैं जो पानी में इधर-उधर बिखर जाते हैं। These are then drawn into the body of female medusa through its mouth along with water current. जैसे मेल पानी लेता है और छोड़ता है, वैसे फीमेल मेड्यूसा भी पानी लेती है और छोड़ती है। तो पानी के साथ ही स्पर्मेटोजोआ उसके गैस्ट्रिक पॉचेज में चले जाएंगे। The ova are fertilized inside the gastric pouches of female medusa as soon as these are discharged from the ovary. Ovary का सरफेस फटते ही ओवा डिस्चार्ज होकर कहाँ निकलते हैं? तो गैस्ट्रिक पॉचेज में। वहाँ पानी के साथ स्पर्म्स भी हैं, तो वहीं पर फर्टिलाइजेशन होता है, वहीं पर जायगोट का निर्माण होता है। अब इसके बाद जायगोट वहाँ से निकलकर बाहर मुंह होकर निकलेगा, लेकिन क्या होगा? तो इसे ओरल आर्म्स पकड़ लेंगे और अपने वेंट्रल सरफेस पर पाए जाने वाले ओरल ग्रुप्स में फंसा लेंगे, चिपका लेंगे। The zygotes thus formed are passed out of the mouth of female medusa along with outgoing water and finally they get attached in the grooves of the oral arm. In the zygotes of oral arm, each zygote gets enclosed in a pouch and undergoes development. Oral arm के सरफेस पर भी एक गड्ढा बन जाएगा या कई सारे छोटे-छोटे गड्ढे बन जाएंगे जिसमें ये जायगोट चिपके रहेंगे और वहीं इनका एम्ब्रायनिक डेवलपमेंट शुरू होता है। तो जायगोट में सबसे पहले लगातार माइटोसिस का एक सीरीज होता है जिसको क्लीवेज कहते हैं। इस क्लीवेज के कारण एक सॉलिड सेल बॉल बनता है जिसको मोरुला कहते हैं। अब जेलीफिशेज में पूरा का पूरा जायगोट डिवाइड करता है, यानी क्लीवेज होलोब्लास्टिक है, लेकिन ऊपर के सेल्स छोटे और नीचे के सेल्स बड़े होते हैं, इसलिए इसको अनइक्वल होलोब्लास्टिक क्लीवेज कहा जाता है। तो शुरू में तो एक सॉलिड बॉल बनता है, लेकिन बाद में ये सेल्स रिप्लेस होते हुए दूर जाने लगते हैं और अंदर एक खोखला कैविटी यानी ब्लास्टोसील उत्पन्न होता है।
तो मोरुला के बाद बनने वाला यह बॉल लाइक स्ट्रक्चर ब्लास्टुला कहलाता है। अब इसमें इनवेजिनेशन यानी एक तरफ से अंदर धंस जाने की क्रिया होती है जिसे गैस्टुलेशन कहते हैं, और इससे बनने वाली रचना को गैस्टुला कहते हैं। तो जहाँ से यह आउटर सरफेस धंसता है अंदर, उस जगह एक छोटा सा पोर जैसा दिखता है, उसे ब्लास्टोपोर कहा जाता है। और जो ओरिजिनल ब्लास्टोसील था वह दोनों ही लेयर के बीच में फंस कर धीरे धीरे गायब होने लगता है। उसमें मीजोग्लिया का सिक्रीशन होगा, वह सिक्रीशन इस ब्लास्टोसील को पूरी तरह से ढक देता है, बंद कर देता है। और नया बनने वाला कैविटी जो आर्केंटेरॉन है, इस केस में सिलेंट्रेटा के केस में इसी आर्केंटेरॉन का नाम सिलेंटेरॉन रखा गया। तो ब्लास्टोपोर का यह ओपनिंग जो शुरू में बनता है, बाद में धीरे धीरे यह बंद हो जाएगा। Then the gastrula elongates, its blastopore closes and ectoderm becomes ciliated to form the planula larva. ये धीरे धीरे लंबा होगा, ब्लास्टोपोर सिमटते हुए लगभग बंद हो जाएगा और जो एपिडर्मल लेयर है उसमें सिलिया बन जाएंगे। अब यह ओरल आर्म के ग्रूव से निकलकर पानी में इधर उधर तैरने लगेगा और तैरते हुए यह एब ओरल सरफेस की मदद से किसी सॉलिड सरफेस पर जाकर चिपक जाता है। Planula larva may be seen in masses on the oral arm of female medusa. The planula is set free after a time from the oral arms. After a brief free swimming existence, it sinks, loses its cilia, the blastopore closes and it gets fixed to some object by aboral end. Cilia की मदद से तैरते तैरते यह किसी सॉलिड सरफेस पर आकर अपने एब ओरल एंड की ओर से चिपक जाता है। इस समय मैंने कहा कि प्लेनुला का जो ओपनिंग था, माउथ जैसा ओपनिंग ब्लास्टोपोर, वो कुछ समय के लिए बंद हो गया, लेकिन थोड़ी देर बाद ये फिर ये ओपन हो जाएगा। तो जब यह पत्थर चट्टान में चिपक जाता है तब वह धीरे धीरे इलोंगेट होते हुए एक हाइड्रा जैसी रचना बनाता है। Planula metamorphoses into a small polyp और हाइड्रा ट्यूबा। यह hydra like tubular structure hydra tuba कहलाया। इसी का दूसरा नाम है scyphistoma. It has no perisarc. यह कोई क्यूटिकल का सिक्रीशन नहीं करता है, इसलिए सॉफ्ट स्ट्रक्चर है, इस पर पेरिसार्क नहीं होता है।
अब जो ऊपर का ओरल पार्ट यानी जिधर की ब्लास्टोपोर था उस तरफ का पार्ट इलोंगेट होकर के मैनुब्रियम बनाता है और फिर ब्लास्टोपोर ओपन हो जाता है जो माउथ का काम करने लगता है। इस मैनुब्रियम के चारों ओर पहले रेडियल पर, फिर इंटर रेडियल यानी आठ, और प्रत्येक के बीच बीच में दो दो एड रेडियल कैनाल की उत्पत्ति होती है और इस तरह से इसमें 32 टेंटिकल्स का विकास होता है। A root-like stolon arises at the base of the Hydra tuba, which feeds and buff, buds off new Hydra tuba from its stolon throughout summer. These Hydra tubas may separate from the stolon of the parent as in Hydra. अब एक हॉरिजॉन्टल ब्रांच के रूप में इसका सीलेंटेरॉन यानी सीनोसार्क फैलता है, उसको स्टोलोन कहते हैं। स्टोलोन को वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन या एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का एक स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर माना जाता है। इस पर कई सारे हाइड्राट्यूबा का बडिंग के द्वारा निर्माण होता है। ये बीच से टूटकर कई अलग-अलग हाइड्राट्यूबा का कॉलोनी बना सकता है। पूरे गर्मी के मौसम में इस तरह से वेजिटेटिव प्रोपेगेशन के द्वारा हाइड्राट्यूबा बनते हैं। इसके बाद हाइड्राट्यूबा का बनना बंद हो जाता है और तब हाइड्राट्यूबा से एस्टोविलेशन के द्वारा यानी ट्रांसवर्स डिवीजन के द्वारा बहुत सारे अलग-अलग सेगमेंट्स बनते हैं। The dividing hydra tuba is called scyphistoma और एस्टोबिला। तो हाइड्राट्यूबा एक ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है, ट्रांसवर्स डिवीजन हुआ यानी एस्टोबिलिया का निर्माण हुआ, इसलिए एस्टोबिलेशन कहलाया। अब इसको स्काइफिस्टोमा भी कहा गया। अब यह ट्रांसवर्स डिवीजन से क्या होगा? This transverse disc of the of the scyphistoma look like a serial pile of saucer and each disc form an ephyra larva. Her segment से चार चार आउटग्रोथ निकलते हुए आपको दिखाई पड़ेंगे, आर्म जैसे निकलते दिखाई पड़ेंगे। ये इफायरा लार्वा का निर्माण हो रहा है। The ephyra break away one by one from the upper surface of scyphistoma and then they get inverted. सबसे पहला जो ऊपर से टूटकर अलग होगा उसको तो टेंटिकल्स हैं, Before the first ephyra is released from the top of its 16 tentacles are absorbed and 8 notches lobes are formed with a tentaculocyst in each lobe. तो उसमें टेंटिकल्स थे, इसलिए वे टेंटिकल धीरे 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 एब्जॉर्ब हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। और आठ नॉच पर रेडियल और चार इंटर रेडियल एंगल पर आठ नॉच बनते हैं और उसके बेस पर टेंटाकुलोसिस्ट बन जाते हैं। यह टेंटाकुलोसिस्ट आपने जेलीफिश के मैनुब्रियम पर नॉच में पढ़ा है। अब ये ऊपर से कट कर अलग हो जाएँगे। The successive ephyra released from the strobila are devoid of tentacle. Tentacle सिर्फ ऊपर वाले में है, बाकी सभी जो एक एक कर निकलेंगे उसमें टेंटिकल नहीं है। The basal part of Cyphiostoma which was not segmented grow new tentacle. जो अनसेगमेंटेड पार्ट है ऊपर का इफायरा लार्वा के रिलीज होने के बाद फिर से टेंटिकल बन जाते हैं। फिर यह आगे बढ़ने लगता है, लंबा होने लगता है और फिर नेक्स्ट फेवरेबल सीजन में इसमें एस्टोबिलेशन शुरू होता है। तीन चार वर्षों तक इसी तरह से यह एस्टोबिलेशन करता है और ढेर सारे इफायरा लार्वा का निर्माण करता है। After a period of rest, it resumes its existence as Hydrotuba. It starts strobilation again in the next winter. It may live for years, feeding and budding in summer and producing ephyra in winter. कई साल तक, तीन चार साल तक यह विंटर में इफायरा लार्वा बनाता है और समर में ग्रोथ करके हाइड्राट्यूबा को रीजनरेट करते रहता है। ये देखिए हाइड्राट्यूबा है बाईं ओर, जिसका कि ट्रांसवर्स डिवीजन होने के कारण ढेर सारा सेगमेंट का निर्माण आप होते देख रहे हैं। सबसे ऊपर टेंटिकल है। तो इस तरह से सेगमेंटेड फॉर्म को स्काइफिस्टोमा या स्ट्रोबिला कहा गया। और एक अलग से इफायरा लार्वा को दाईं ओर दिखलाया गया। यह इफायरा लार्वा में आप देख रहे हैं आठ अलग-अलग नॉच बने हुए हैं और उनके बेस पर टेंटाकुलोसिस्ट बनेगा। अब ये फ्री स्विमिंग फॉर्म है, इसके सेंटर में मैनुब्रियम और माउथ है। अब इफायरा लार्वा कैसा है? The ephyra is a young medusoid form. It has eight notched lobes और arms which are per-radial and interradial. Each lobe has two exaggerated marginal lappets with a deep groove between them, having a short tentacle which becomes a tentaculocyst. तो आपने आठ आर्म जैसा बना देखा, वे बाइफिड थे, दो भाग में बटे हुए थे और इनके बेस पर टेंटाकुलोसिस्ट बनेंगे। ये समझ लीजिए कि अविकसित है medusa form. Ephyra bears a short stomach और gastric cavity with a short manubrium and four sided mouth और on its subumbrellar surface. The gastric cavity grows into lobes to form branched perradial and interradial canal. Later the adradial canals also appear. तो इसमें पहले से ही सिलेंटेरॉन बना हुआ है, यह बडिंग के द्वारा नहीं बना है, इसलिए इसमें भेलम नहीं होता है। मैनुब्रियम बहुत छोटा होता है और माउथ फोर एंगल्स पर बने रहते हैं। तो माउथ के तुरंत पीछे स्टमक है, जिससे पहले पररेडियल, फिर इंटररेडियल और धीरे-धीरे एडरेडियल कैनाल्स की उत्पत्ति होती है। The Ephyra feeds largely on protozoa which are caught by the lappets and transferred to the mouth. ये जो लैपेट्स हैं ये आर्म का काम करते हैं, इन्हीं के द्वारा ये प्लैंकटन्स को, खासकर प्रोटोजोआ को पकड़कर खाते हैं। The Ephyra grows in size, four oral arms and marginal tentacles appear. पहले सिर्फ लैपेट्स का जोड़ा था आठ, लेकिन अब धीरे-धीरे इसमें टेंटिकल्स का निर्माण होता है पूरे पेरीफेरी पर, और फिर धीरे-धीरे इसके चार ओरल आर्म्स का भी निर्माण होता है। The septal funnels become subgenital pit and by summer the ephyra becomes an adult medusa. तो विंटर में इफायरा बने और गर्मी आते आते यह एडल्ट जेलीफिश में कन्वर्ट कर जाता है। ये देखिए लाइफ साइकिल एक्चुअल फोटोग्राफ के थ्रू दिखलाया गया है। सबसे ऊपर आप देख रहे हैं कि यह जेलीफिश एडल्ट है, इसने गैमेट्स निर्माण किया होगा जो फर्टिलाइजेशन के बाद यह प्लेनुला लार्वा को उत्पन्न किया। यह प्लेनुला लार्वा कहीं पत्थर चट्टान पर सेटल होकर हाइड्रा ट्यूबा बनाया, फिर इसमें सेगमेंटेशन शुरू हुआ और इससे एस्टोबिला या स्काइफी स्टोमा बना। फिर इस स्काइफी स्टोमा से यहाँ देख रहे हैं रिलीज हो रहा है इफायरा लार्वा, और फिर यह इफायरा लार्वा मेटामॉर्फोसिस के द्वारा एडल्ट जेलीफिश में कन्वर्ट कर जाएगा। इस लाइफ साइकिल को आप आर्टिस्टिक स्केच डायग्राम की मदद से देखिए। यहाँ आपको दो जेलीफिशेज दिखलाए गए, यह मेल है, यह फीमेल है, इसलिए मेल से स्पर्म निकलकर फीमेल के अंदर गया। वहाँ इसका इंटरनल फर्टिलाइजेशन के बाद जायगोट रिलीज हुआ, यहाँ क्लीवेज हो रहा है, इससे ब्लास्टुला बना, फिर गैस्टुला बनेगा।
अब कैसे बनेगा? तो इनवेजिनेशन के थ्रू यहाँ गैस्टुला बना। ये गड्ढा आप देख रहे हैं, यही गड्ढा इसका ब्लास्टोपोर हो गया, जो कुछ समय के लिए बंद हो जाएगा। अब इपीडर्म से सीलिया बना, तैरते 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 जब यह किसी पत्थर चट्टान पर आकर चिपकेगा तो यह ब्लास्टोपोर बंद हो जाएगा, यह सीलिया भी खत्म हो जाएंगे। फिर धीरे धीरे यह माउथ बन जाएगा, बगल से टेंटिकल्स का बडिंग होगा और इस तरह से हाइड्रा ट्यूबा बना। फिर ट्रांसवर्स डिवीजन के द्वारा एस्टोबिला बना और फिर इफायरा लार्वा की उत्पत्ति हुई। इस तरह इसका लाइफ साइकिल चलते रहता है। तो हैप्लॉइड जनरेशन सिर्फ गैमिट था, यहाँ से यहाँ तक ट्यूबुलर पॉलिप फॉर्म है और यहाँ से यहाँ यह मेड्यूसा फॉर्म है। और क्या है, तो इसकी उत्पत्ति एसेक्सुअली हो रही है, जबकि इसकी उत्पत्ति सेक्सुअली हो रही है। तो इस प्रकार से एक मेडुसा और एक पॉलिप फॉर्म अल्टरनेट कर रहा है और एक में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो दूसरे में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है। अब देखिए मज़ेदार बात कि एक जाइगोट से 300 से 400 इफायरा लार्वा बनेंगे, यानी एक जाइगोट से अनेक सारे सैकड़ों की संख्या में लार्वा बनेंगे। तो इस घटना को पॉलीएम्ब्रायनी भी कहा जाता है। मेटाजेनेसिस तो सामान्यतः कहा ही जाता है, इसे पॉलीएम्ब्रायनी भी कहा जाता है, जो एक पिकुलियर घटना है। एनिमल किंगडम में कहीं-कहीं ही ऐसी घटना घटती है। तो इसके साथ आपने जेलीफिश का लाइफ साइकिल को भी समझा। इसको एक दो बार सुन लीजिए तो पूरी बात आपको याद हो जाएगी। इसके बाद आपके लिए लिखना बहुत आसान हो जाएगा। आप अगर डाउनलोड करते हैं तो आप इसे रोक रोक कर हर एक पॉइंट की कॉपी कर सकते हैं और इसके बाद आपके पास एक बेहतरीन नोट होगा। Thank you, thank you very much.